अच्छी तरह से english सीखने के लिए क्या जरूरी होता है, आप सब बताओ। नहीं पता? कोई बात नहीं, मैं ही बता देती हूँ।
इसके लिए जरूरी होता है बेसिक english को सीखना, तभी हम english को सही से समझ और बोल पाएंगे। चलो तो फिर आज हम बेसिक से शुरू करते हैं अपनी क्लास। आज हम बेसिक में टेंस के बारे में सीखेंगे। टेंस का सिंपल सा मतलब होता है टाइम अर्थात काल। चलो इसे और अच्छे से समझते हैं। यदि कोई व्यक्ति कुछ बोलता है या कोई घटना घटित होती है या फिर हम कोई बात करते हैं तो यह बात जिस टाइम में होती है, अर्थात कोई बात वर्तमान में हो रही है या बीते हुए समय में हुई थी अथवा भविष्य में होने वाली है, उस टाइम को दिखाने के लिए टेंस का प्रयोग किया जाता है। टेंस के मुख्य तीन प्रकार होते हैं। वन, प्रेजेंट टेंस वर्तमान काल, टू, पास्ट टेंस भूतकाल, थ्री, फ्यूचर टेंस भविष्यकाल। इन तीनों टेंस के अपने चार प्रकार और भी होते हैं जो क्रिया के बारे में अधिक जानकारी देते हैं। वन, प्रेजेंट टेंस के उपभाग one, present indefinite tense, two, present continuous tense या present progressive tense, three, present perfect tense, four, present perfect continuous tense, two, past tense के उपभाग one, past indefinite tense, two, past continuous tense या past progressive tense, three, past perfect tense, four, past perfect continuous tense, three, future tense के उपभाग one, future indefinite tense, two, future continuous tense या future progressive tense, three, future perfect tense, four, future perfect continuous tense.